आज के इस लीडियो में हम सीखने वाले हैं बातरूम में CPUC pipe fitting complete किस तरह से की जाती है हमने एक बातरूम के लिए जीरी किये दोस्तो यहां पर हमें CPUC pipe fitting करना है और यहां पर देख सकते हमारा एक toilet का pipe है और एक bathroom का pipe है यहां पर हमें HWR के fitting भी करना है यहां पर हमारी sheet fit होने वाली है तो यहां पर हम पूरी fitting सिखने वाले हैं दोस्तों HWR pipe fitting भी सिखने वाले है और CPUC bathroom complete pipe fitting भी सिखने वाले है तो पहले fitting से हम यहां पर हमने जीरी किस तरह से की है दोस्तों वो हम समझ लेते हैं हमें fitting से पहले इस तरह से जीरी करना होती है, यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर के ओर हमारा connection आने वाला है, दोस्तों टंकी से, और यहाँ पे हमें एक टी लगा के एक फॉलश के लिए connection करना है, यहाँ पे हमारी toilet sheet के लिए एक flush wall का connection करना होगा, और यहां पे हमें sheet के लिए एक नलका point भी देना है यहां पे एक नलका point आने वाला है और इसी जीरी से आगी के और दोस्तों हमने bathroom के लिए भी pipe fitting की है यहां पे हमारा नलका point आने वाला है bathroom के लिए और यहां पे उपर के और हमें एक shower का point देना होगा बात्रूम के लिए हमें शावेर का connection भी करना होता है और यहीं से आगी के ओर दोस्तों इसी करेक्शन से हमें गिजर के लिए एक point देना है यहाँ पर के ओपर के ओर हमारा गिजर लगने वाला है तो यहाँ पर गिजर के लिए हमें input connection देना है दोस्तों और यह जो पास में हमा सब्सक्राइब करने वाले हैं वह सब्सक्राइब करने वाले हैं और चखने वाले हैं तो उसमें प्रेशर में तो यहां पर हम सवाइंची की फिटिंग करने वाले हैं यहांप पास एक पूप्जिंग है जो सवाइंची से हमें एक इंची लाइन करना है हमेरा flush का जो connection आने वाला हो एक इंची का आने वाला है तो यहाँ पर हमें T में दोस्तों इस bushing को लगाना होगा यह सववा बाई पो निची का हमारे पाश एक reducer है हमें सववा इंची से पो निची लाइन करना हो connection के लिए वह पर इस तरह साब reduction लगा सकते हैं यह मरपया बराश के इल्बो हैं जो नलके point के लिए दोस्तों हमें लगने वाली है यह हम selected इल्बो है जाहर जाहां पर भी नलके point देना तो शावर के लिए वहाँ पर इस तरह हमें बराश इल्बो लगाना होती है हमारा पर से concealed का wall वे तो shower के पाने की बन चालू के लिए लगने वाले है देख सकते हैं आप एक mark निसान दिया वा है दोस्तो एरो का अब जब भी जिस तरह इस तरह पानी जाता है इसके mark निशान को आपको उस तरह रखना होता है यह वर पाश एमटी है दोस्तो यह हमें concealed wall को जो हमारा है उसमें connection के लिए लगने वाली है और यहां पर पूरा सामने दोस्तों में फिटिंग में लगने वाला है तो चले इसकी fitting किस तरह से की जाई हो हम समझ लेते हैं तो यहां से हम हमारी fitting को start करते हैं क्योंकि यह उपर की और हमारा दोस बिल्कुल सही से cutting कर लेना है आप यह तरह से काटना है कि इसे बाका नहीं कातना है दोस्तों पर जब अप इस तरह फिटिंग करें तो आप solution लगा रहेए काफी दियान अब जब भी इस तरह fitting करें तो इस तरह से इसके मुझ को सही से देख लें दोस्तों हमारी लाहिट कहीं से बाकी नहों लाहिए बहार नहीं जाए अब यहां पर दोस्तों हमारे पास यह बूशिंग है क्योंकि हमारा जो फ्लस का connection हमें करना है वह एक इंचिका आने वाला है और हमँ जो में लाहिन है दोस्तों हम जो fitting कर रहे हुँ सवा इंच की है तो हमारे पास यहां पर एक सवा बाइप एक बूशिंग है जिसमें जो हमारे नीची के जो connection आने वाले लाइन आने वाली है दोस प्धेट इक हो मिठालेंस तो उब्सक्राइब करते हैं तो हमारे चेनल को सब्सक्राइब की संथर आप इसतर से पॉडणी के सब आपको ग्राया से ऑखाए ड्श प्र equal किieurs डीड़ से डी स्रूर्प इम होगे और किस तरह से यह और आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते है तो हमारे चेनल को दोस्तों सस्क्राइब जरूर कीजिए अब यहाँ पर देशकते हैं जो उपर के और हमारे connection गया हुआ है दोस्तों यहाँ पर इस pipe को हम fit कर लेते हैं इसी pipe से हमें tanky का collection भी करना होगा tanky का connection सही किस तरह किया जाता है दोस्तों उस पर भी हम वीडियो बनाने वाले हैं और आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चेनल को सस्क्राइब किजिए अब यहाँ पर आगे क्यों रहे देख सकते हैं अब यहाँ पर हमें एक बातरूम के लिए connection करना होगा तो उसके लिए भी हम यहाँ पर रडूशन की लगा रहे है सवाब आप पॉन इंची की जा जा पर के नल के लिए पॉन देना होते हैं वहाँ पर हमें इस तरह चेनल की लगाना होती है तो वहाँ पर आप एक इंची की कर सकते हैं क्योंकि एक इंची का जो यू पीविसी का गेज है वो काफी अच्छा होता है दोस्तों अब यहाँ पर एक नल के लिए हमें नीचे के लिए पॉन दिया है और यही से उपर के और हमें एक कंश्यल्ड वाल्व का करेशन करना होगा तो यहाँ पर हमें दोरों तरफ लिटिशर टी को लगाना होगा अब जितनी भी वाड़ा पाइप का तोड़ा लगने वाला है दोस्तों जितना हमारे टी में बैठने वाला है हमें उसकी नप्ती करके इसकी कटिंग कर लेना है हम यहाँ पर जो फिटिंग कर रहे हैं वो सारी फिटिंग कर रहे है अगर आप इस तरह से vals mixer की फिटिंग भी होती है अगर आप vals mixer की पाइप दिशखना चाहते है तो उसके लिए वाल मिक्सर का वीडियो पी हमारी चैनल पर बना हुआ है दोस्तों अब यहां पर हमारी जो नल के हाइट आने वाली है वह मिनिमम हाइट दोस्तों हमें 26-28 इंची तक आप ले सकते हैं जो इसकी जो सही हाइट है दोस्तों वह आपको 26 इंची ले लेना है नल कर जो पॉइंट होता है जबीन से फर्स से यह हमारा दोस्तों नल के लिए बाथरूम का पाइप कंप्लिट हो चुका है अब यहां से उपर के और हमें कंश्रीट वाल वे का करनेशन करना होगा यहां प करनेशन है दोस्तों यहां पे मैं इस तरह केमिकल आता है हे आप उसको लगा के का कनेशन करें इससे क्या मोजगा में लाइन कभी भी लिओकेश नहीं होगी दोस्तों आपको इस करना है तो उपर के और में इस तरह से मार्द अ को रख देना है और हम जो फौर ऑपर भी इसतरह से मार्द आता है दोस्तों अलगाना है अब यहाँ पे हमारा आरा कंच्छिन लिए रिड convention हो चुका है अब यहाँ पर आगे को रहा हमें करेंड़ रागाना होगा अगर आगे कोर हमारा सिरफ एक कि पाउनट आने वाला है गिजल का input correction कर लेते हैं अगर आपके पास एक या दो कर सकते हैं और आप ज्यादा कांब्र नठीक को लगाना है क्योंकि जो एक साथ और हम ज्यादा निल खोल देंगे दोस्तों तो हमारे जो नल का प्रेशर है वो काफी कम हो जाएगा पर अपकर एक या दो पांट हो तो वहाँ पर पूरिची की फिटिंग कर ले और आपके बाद ज्यादा पाइंड हो तो वहाँ पर इस तरह इंडिशर टी को लगाएं पूरिची की प्राबलम होती है वो इसी वज़ा से होती है आप शुलेशन शहीं से नहीं लगाते हैं और हमारी लाइल बाद में लिकेज होती है तो आप जब इस तरह फिटिंग करें तो शुलेशन लगाने को काफी रियान लखें अब यहाँ पर उपर क्यों हमारा दोस्तो शावर लगने वाला है तो उसके लिए यहाँ पर ब्राश एल्बो लगा लेना है अब जितना पीवाड़ा दोस्तों हमें पाइप का तुक्रा लगने वाला है उसकी नप्टी करकें में स्की कटिंग कर लेना है आप जहाँ जहाँ पर मिनराल के पॉइंट दिया शावर के यूश करें दोस्तो यहां पर देख सेते उपर के घर हमारा shower का connection भी हो चुका है अब यहां जो फिटिंग करना है दोस्तो गीजर की फिटिंग करना होगी हमरे पास जो गीजर का हमें input connection किया है यहां पर उपर का हमें बराश की वगिडरा कोई वगिडरा इसमें तूट फूट निकल जाती है दोस्तों हमारे जो पाईब आते हो ट्रांश्फोर्ट से आते हैं जिसमें मारे पाईब कई बार टू़ड़ आते हैं रखने में दिससे हमारी लाइन दोस्तो बात में lig hingege होती है और जो जितने भी इसे लिकेज नहों दोस्तों कहीं बार हो चुका है इसा कि टी वगेरा पाइव अगेरा भी लिकेजिंगी प्रोब्लाम आती है और बात में फर से फोट ना पड़ता है दोस्तों जिसमें पूरी गल्ती प्लंबर की केलाई जाती है तो आप जब इस तरह प्लंबी का काम करें दोस्तों पूरा विडियो बनावा दोस्तों के यहां पर हम आप वराँयो ब्राश रगाना ओंगी बास्कार न और शरी मुद्य का यहां किये जाती है और आप इस तरह से वाल मिक्सर के लिए पाइब फिटिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब किजिए हमारे चैनल पर पाइब फिटिंग का पूरा वीडियो बना हुआ है दोस्तो यहां पर उपर के और आप में यहां पर भी बराश के अलगो लगाना होगी और आप इस तरह से प्लंबी का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर सभी वीडियो बने हुए दोस्तो एट्रबलार पाइब फिटिंग के भी वीडियो बने हुए है और वाल मिक्सर की पाइब फिटिंग भी वीडियो बने हुए और वाल मिक्सर को किस तरह फिटिया जाता है उसकर भी वीडियो बना हुआ है दोस्तो और आप प्लंबी का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को दोस्तो सिस्क्राइब जरू कीजिए तो यहां पे देशनते हैं हमारा गिजर का आउट्पूट कनेक्शन भी कंपिलेट हो चुका है दोस्तो एक इंपूट कनेक्शन और आउट्पूट कनेक्शन भी हो चुका है यहां पे हमारी बाथरूम की पाइब फिटिंग दोस्तो कंपिलेट हो चुकी है अब यहां पे pipe fitting करने के पद आपको इस तरह से बिरंजी से pipe को tight कर देना है दोस्टों तीक हमारा pipe कहीं से हले नहीं है कहीं से बाकर न हो तो दोस्ताव हम समझ लेते हैं हम इat pipe fitting किस तरह से किये तो यहां पे हमारे जो main connection आनेवाला है वो यहां से उपर के और से आने वाला है दोस्तों यहां से हमारी टंकी उपर के और फिट होने वाली है यही समने देश्टों एक connection करके एक elbow लगागे एक फलेश के लिए connection दिया यहां पर देखते सववाई ची के हमने टी लगई है दोस्तों यहां पर ब्राश एर्बो लगाके और यही से आगे कर हमने एक रिडिश्टी लागे सववाई पॉनिची की एक कंशिल्ड वाल वे connection क्या है कंशिल्ड वाल का हमने दोरों तरफ MTS लगई है दोस्तों और यहां पर जो कंशिल्ड वाल में एक मारक का निसान होता है आपको उसको उपर क्यों रखना है जिस तरह भी हमारा पानी जाता है आपको जब भी इस तरह से फिटिंग करें तो इन चीज़वा काफी ध्यान रखना है ओपर के एक ब्राश की एर्बो लगई है जिसमें हमारा शावर लगने वाला है दोस्तों और यही से हमने एक सववावाई पॉनिच का रड़िशन लगाया है यहां पर जो गिजर का इंपूट कनेशन आने वाला है उसके लिए हमने यहां पर सववाई चिलाईन को पॉनिच भी किया है दोस्तों यहाँ पर एक elbow लोग आगे उपर गिरे एक brush elbow लोग गई है गीजर के लिए input connection के लिए और यही से हमने एक output connection दोस्तों यहाँ पर किया है गीजर का यहाँ पर हमारा गीजर का output connection है जिसमें हमारा गरम पानी आने वाला है तो आज के इस वीडियो में हमने काफी आसान तरिकी से बताया है दोस्तों किस तरह CPUC pipe fitting की जाती है और यहाँ पर देख से तमारा जो toilet का pipe है यहाँ पर एक street को fit करना होगा इस पर वीडियो बनाने वाले है आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को subscribe किसे हमारे चलाब को plumbing के इस तरह सभी वीडियो में लेवाले बात रुक pipe fitting के toilet sheet fitting के अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रू कर ले